हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं Gagan Kapoor एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करता हूं। मेरे चेहरे पे आपको मुस्कान दिख रही है, ये मुस्कान थोड़ी देर में आपके भी चेहरे पर आने वाली है। क्यों? क्योंकि ये चैप्टर नंबर थ्री छोटा है। पहले दो चैप्टर जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो मुझे भी टेंशन थी, कितने लेंदी चैप्टर हैं, कब खत्म होंगे। तो चैप्टर नंबर थ्री आसान भी है और छोटा भी है, इसलिए मेरे चेहरे पर भी खुशी है और जल्दी ही आपके चेहरे पर भी खुशी आ जाएगी। तो बच्चे कह रहे हैं कि सर एक बात बताइए, छोटे का मतलब क्या होता है आपका, मतलब कितनी क्लास लोगे? तो मैं कहा चलो कंसेप्ट के साथ साथ बातें करेंगे। तो छोटे का मतलब यह है कि मैं आपको, आप जानते हो डिटेल में पढ़ाऊंगा तो डिटेल में पढ़ाऊंगा तो भी मैक्सिमम तीन क्लास चार क्लास, इससे ज्यादा नहीं हो सकती। तो चैप्टर नंबर थ्री है और चैप्टर का नाम है Goodwill, और बहुत ही आसान चैप्टर है, बहुत ही बढ़िया ये चैप्टर है, मतलब जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। हमारे कॉमर्स में तो ये सबसे बड़ी टर्म होती है Goodwill, इसके बारे में आज आपको हम बताएंगे। तो <clears throat> Goodwill के बारे में हम आपको बताएंगे, लगेगा समय। इस चैप्टर में हम आपके साथ Goodwill के बारे में थ्योरी की भी बात करेंगे और वैल्यूएशन की भी बात करेंगे। ये जो वैल्यूएशन है ये बेसिकली ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन की बात करेगा, क्योंकि वैल्यू निकालना ये मैथमेटिकल बात है। आने वाले चैप्टर्स में हम Goodwill से रिलेटेड अकाउंटिंग की बात आने वाली क्लासेस में करेंगे, यानी चैप्टर नंबर फोर ऑनवर्ड्स जब हम बात करेंगे तो हम Goodwill की अकाउंटिंग की कैसे बात होती है वो बात करेंगे। इस चैप्टर में मैं आपके साथ Goodwill के बारे में क्या बात करूंगा, तो मैं आपको Goodwill का मीनिंग समझाऊंगा और उसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट करनी है ये बताऊंगा। ठीक है, तो <clears throat> सबसे पहली बात तो ये आती है कि सर Goodwill होती क्या है। अच्छा, हम ना एक और आपके साथ एक्सपेरिमेंट करके देखेंगे और अगर वो अच्छा लगेगा तो आप मुझे बताइएगा। एक्सपेरिमेंट ये है कि ये जब चैप्टर आप स्टार्ट करेंगे तो स्टार्टिंग के आ, तीन पेजेस या चार पेजेस, स्टार्टिंग के थ्री या फोर पेजेस जो आपके रजिस्टर के होंगे ना, वो आप ब्लैंक रखना। उन तीन चार पेजेस के अंदर ना मैं आपको ये जो कंसेप्ट मैंने लिख के दिया है स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, या तो इसका पीडीएफ लगा देंगे या आप अपने हाथों से नोट कर लेना। मतलब स्टार्टिंग के तीन चार पेजेस में हम चैप्टर के कंसेप्ट और थ्योरी लिखेंगे और उसके बाद हम प्रैक्टिस जो करेंगे वो चार पेजेस के बाद करेंगे, फिफ्थ पेज से, सो that आप एग्जाम के टाइम पर ना रिवीजन कर पाए। ठीक है, तो स्टार्टिंग के चार पेजेस में आप मेरे साथ साथ क्या लिखने वाले हैं, ये लिखने वाले हैं। सर आपने लिख के रखा हुआ है, ठीक है, तो आप वीडियो पॉज करके लिख लेना।
स्टार्टिंग के चार पेजेस में हम यही सारी बातें लिखेंगे, पूरे चैप्टर का फॉर्मूला, कंसेप्ट सब लिखेंगे। तो पहले पेज से लिखना शुरू कीजिए। सबसे पहले वहां लिखिए Goodwill. तो Goodwill के बारे में आपको बताएंगे, लेकिन हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि ये जो हमारा Goodwill है चैप्टर, इसके थ्योरेटिकल भी दो चार पॉइंट्स हैं, ज्यादा नहीं है, वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो हम थ्योरेटिकल बात भी करेंगे और इस चैप्टर का मेजर टाइम हम वैल्यूएशन के ऊपर बिताएंगे। तो हो सकता है आज वैल्यूएशन की बातें कम हो, शुरू हो जाएं, तो नेक्स्ट क्लास से हम प्रैक्टिकल कंसेप्ट की बात करेंगे। थ्योरी में सर क्या पूछा जाता है, तो पहले मीनिंग और नेचर हमें बताना होगा, और फिर ये क्वेश्चन आ जाता है कई बार एग्जाम में कि हमें Goodwill की वैल्यूएशन करने की जरूरत पार्टनरशिप में क्यों पड़ रही है, और वो कौन से कारण हैं, कौन से फैक्टर्स हैं जो हमारी Goodwill को अफेक्ट करते हैं। और एक कंसेप्ट होता है Goodwill, परचेज Goodwill और सेल्फ जनरेटेड Goodwill, इसके बारे में हम थ्योरेटिकल बातें आपके साथ करेंगे और फिर हम प्रैक्टिकल बातों के ऊपर भी आएंगे। तो पहले मैं आपके साथ ना थ्योरी से बात करता हूं। अब डेफिनेटली बुक में तो है ही, लेकिन यहां से भी आप समझ लीजिए और इसको आप अपने वो जो चार पेजेस हैं उसमें आप नोट कीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि मैं इनका पीडीएफ जनरेट करके आपको दे दूं, तो आप प्रिंट आउट निकाल के भी लगा सकते हैं, बट मेरी सजेशन है कि हाथ से लिखिए। नाउ अब मेरे साथ साथ समझना शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं Goodwill. तो Goodwill क्या होता है? Goodwill बेसिकली एक इनटेंजिबल एसेट होता है। अब सभी बच्चे मेरे से ज्यादा अच्छी उनकी इंग्लिश है, सभी को पता है इनटेंजिबल का मतलब क्या होता है। इनटेंजिबल का मतलब जो दिखाई नहीं देता। आजकल के बच्चों को तो बहुत शौक है, सीरियल भी देखेंगे तो हॉरर, मूवी भी देखेंगे तो हॉन्टेड, है ना। तो इनटेंजिबल मतलब अदृश्य, जिसे हम देख नहीं सकते, जिसे हम टच नहीं कर सकते, वो इनटेंजिबल, ठीक है, जिसे हम महसूस कर सकते हैं, जैसे हॉरर फिल्म में सर इसमें हॉरर क्या था, डर तो लगा ही नहीं। तो इनटेंजिबल है। Goodwill एक एसेट है, नंबर वन, सबसे पहली बात, Goodwill एक एसेट है। एसेट का मतलब पता है ना, एसेट का मतलब एक ऐसा प्रॉपर्टी है आपके पास जिससे आपको फ्यूचर में बेनिफिट मिल सकता है, जिससे आप सेल कर सकते हैं और जिससे आप मनी रियलाइज कर सकते हैं। तो Goodwill हमारा एक एसेट होता है, लेकिन ये एसेट हमारा टेंजिबल नहीं होता, फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं रखता, ये हमारा इनटेंजिबल होता है। अब सर क्या एक ही इंटेंजिबल एसेट Goodwill होता है? नहीं, हमारे पास कई सारे इंटेंजिबल एसेट्स होते हैं, ठीक है। तो Goodwill एक ऐसा इंटेंजिबल एसेट है जिसकी वजह से which places an enterprise at an advantage, जिसकी वजह से बिजनेस को एक एडवांटेज मिलने लगती है। क्या मिलने एडवांटेज लगती है? उस एडवांटेज की वजह से due to which the enterprise is able to earn higher profits than normal profits. एक ऐसी Goodwill एक ऐसी एडवांटेज का नाम है जिसकी वजह से ऑर्गेनाइजेशन को, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को नॉर्मल प्रॉफिट से ज्यादा प्रॉफिट होने लगते हैं। It is called goodwill. Now sir हम बात करते हैं, हम बात करते हैं किसकी बात करते हैं? आ, मैं सेपरेट पेज पे समझाऊं, यहीं समझा दूं? चलो सर यहीं समझा दीजिए। हम किसी बिजनेस का एग्जाम्पल लेते हैं। सबसे अच्छा एग्जाम्पल अगर मैं लूं तो मैं कार कंपनी की बात करता हूं। अगर हम कार कंपनी की बात करें तो आपके मन में कई सारी कार कंपनीज आएंगी। तो मैं अभी ना प्रीमियम कार सेगमेंट की बात नहीं कर रहा, नॉर्मल कार कंपनीज की बात कर रहा हूं। जैसे कि नॉर्मल कार कंपनी में एक आती है मारुति, एक आती है आपकी हुंडई, फिर आपकी टाटा मोटर्स भी है, महिंद्रा एंड महिंद्रा भी है, और, और भी बहुत सारी कार कंपनीज हैं। जैसे कि अब आप कह सकते हो सर किया कंपनी आ गई है, रिनॉल्ट कंपनी है, निसान कंपनी है, सर सर होंडा का तो नाम लिया ही नहीं आपने, होंडा कंपनी है। तो ऐसे बहुत सारी कंपनी हैं। तो हमारी कंट्री में बहुत सारी कार कंपनीज हैं, लेकिन आप देखेंगे कि मोस्टली मारुति और हुंडई, यही अगर आप देखेंगे तो ज्यादातर बिजनेस यही करते हैं। नॉर्मल कार कैटेगरीज की बात कर रहा हूं, जो कि आम इंसान के लिए, मैं जैगुआर, बेंटले या ऐसी हाई फाई फरारी की बात नहीं कर रहा। तो हमने कार कंपनीज को देखा, हमने कहा यार ज्यादातर ना लोग मारुति कंपनी या हुंडई कंपनी की कार लेते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर मैं इन कंपनीज के कंपैरिजन में बात करूं तो इन कंपनीज को ना ज्यादा प्रॉफिट होता है। इसका मतलब मैं साफ शब्दों में आपसे कह रहा हूं कि मारुति कंपनी को, हुंडई कंपनी को in comparison to Tata, in comparison to Toyota, in comparison to Honda, in comparison to any other company ज्यादा प्रॉफिट होते हैं। क्यों सर? इनका नाम है, हर किसी को इनका नाम पता है। जब कार लेनी हो तो इन्हीं का नाम दिमाग में आता है। सर इतना कठिन कठिन एग्जाम्पल देते हो, एक सस्ता सा हमें मैगी का एग्जाम्पल दे देते ना, भूख लगी हो तो हमारे मन में नूडल्स के बारे में मैगी का नाम आता है। तो यानी कि जो ये आपके मन में ये जो मैगी का नाम आ जाता है अचानक से, यही Goodwill है। तो goodwill is an intangible asset, ये एक वो अदृश्य एसेट है जिसकी वजह से किसी भी व्यापार को एक एडवांटेज मिलती है और उस एडवांटेज की वजह से वो हायर प्रॉफिट अर्न करने लगता है देन नॉर्मल प्रॉफिट। तो लोगों के मन में जैसे ही आता है उस प्रोडक्ट का नाम, वो उसी कंपनी का प्रोडक्ट यूज करने लगते हैं। तो इसलिए उस कंपनी की सेल्स ज्यादा होती है और उस कंपनी को प्रॉफिट ज्यादा होता है। इसे हम बोलते हैं Goodwill. ओके, नाउ तो Goodwill को डिफाइन करने के लिए कई बार कोशिश की गई और ये मैटर नहीं करता कि Goodwill की डेफिनेशन आप कहां से पकड़ेंगे, आप डेफिनेशन को रटना मत, क्योंकि हमारी कंट्री में जो ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट चलता है या इंटरनेशनली भी जो ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट चलते हैं उसमें AS 26 intangible assets को डील करता है। वहां पर भी उन्होंने कहा कि Goodwill के बारे में हम बहुत ज्यादा कुछ डिफाइन नहीं करेंगे। तो Goodwill की कोई ऐसी एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं है कि आप उसको रटें, लेकिन हां आपको समझाने के लिए मैंने बुक से एक डेफिनेशन थोड़ी सी चेंज करके रखी है। पढ़िए, Goodwill is the present value. अब ये जो प्रेजेंट वैल्यू टर्म है ना, ये एक टेक्निकल टर्म है। इसका मतलब ये है कि लेट अस सपोज अभी चल रहा है ईयर 21, फ्यूचर के ईयर आएंगे 22, 23, 24, 25, 26, डेट डेट डैश। ये सारे हमारे फ्यूचर के ईयर्स हैं। हमें फ्यूचर में, क्योंकि हमारा बिजनेस का जो कंसेप्ट होता है वो गोइंग कंसर्न कंसेप्ट होता है, यानी हर एक बिजनेस को भविष्य में ये प्रॉफिट मिलेंगे, ये प्रॉफिट मिलेंगे, ये सेम नहीं होंगे, मैंने इसलिए इसका नाम लिख दिया P1, P2, P3, P4, 5, ये वैल्यू मिलेंगे। Goodwill कह रही है कि मैं एक ऐसी अदृश्य ताकत हूं जिसकी वजह से मेरे बिजनेस को एक्स्ट्रा प्रॉफिट मिलेंगे। एक्स्ट्रा मतलब इन प्रॉफिट में से कुछ एक्स्ट्रा प्रॉफिट्स हैं, ये मिल रहे हैं। किसकी वजह से मिल रहे हैं? Goodwill की वजह से मिल रहे हैं। और ये जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट मिल रहे हैं ये न्यूमेरिकल टर्म्स में मिल रहे हैं, ये हमें फ्यूचर पीरियड में मिलने वाले हैं। तो अगर कोई व्यक्ति ये कहे कि फ्यूचर में सर अगर कोई पैसे मिलने वाले हैं तो मैं अगर उसको आज डील करना चाहता हूं, परचेज सेल करना चाहता हूं, तो क्या आप मुझे उन फ्यूचर के पैसों की आज एक वैल्यू निकाल के दे सकते हो? ये मैथमेटिक्स में बहुत ही कॉमन और एक पॉपुलर कंसेप्ट है, लेकिन आप इसके बारे में अभी बहुत ज्यादा नहीं पढ़ते हैं तो भविष्य में पढ़ेंगे। इसका मतलब फ्यूचर के मनी की आज एक वैल्यू फाइंड आउट की जा सकती है जिसका टेक्निकल नेम होता है प्रेजेंट वैल्यू। इसीलिए हमने यहां पर लिखा कि goodwill is the present value. तो Goodwill आज की वैल्यू है किस बात की? ऑफ एक्सपेक्टेड फ्यूचर इनकम्स, जो भविष्य में आपको भविष्य में जो इनकम होगी उनकी आज प्रेजेंट वैल्यू है। सर क्या ये पूरी इनकम की वैल्यू है? नहीं, ये वैल्यू केवल उस एक्सेस पार्ट की है जो आपको एक्सेस इनकम मिलेगी, और उस एक्सेस को हम बोलते हैं excess of normal return on investment in tangible assets. यानी कि आपने अपने बिजनेस में एक तो टेंजिबल एसेट्स लगाए हैं और एक इनटेंजिबल एसेट्स लगाए हैं जिसको हम बोल रहे हैं Goodwill. ये टेंजिबल एसेट्स तो जो भी होगी नॉर्मल रिटर्न प्रोड्यूस करते हैं, ये हर किसी के पास होते हैं। मतलब अगर टाटा कंपनी है या फिर टोयोटा कंपनी है या महिंद्रा कंपनी है तो टेंजिबल एसेट्स का मतलब होता है मशीनरी, स्टॉक, ये सब तो उनके पास भी है। केवल एक Goodwill एक एक्स्ट्रा फैक्टर होता है जो इसके ओवर एंड अबव आपको एक्स्ट्रा इनकम जनरेट कराता है, और इसी को प्रेजेंट वैल्यू को हमने नाम दे दिया वैल्यू ऑफ Goodwill.
हालांकि बहुत ज्यादा आपको टेक्निकल टर्म्स में जाने की जरूरत नहीं है। तो goodwill is the present value, किसकी present value? Of expected future income. कौन सी income? That is in excess of normal return on investment in tangible assets. जो टेंजिबल एसेट्स होंगे इन पे जो नॉर्मल रिटर्न होती है उससे जो एक्स्ट्रा वाली रिटर्न होगी उसकी प्रेजेंट वैल्यू को कहते हैं। फिर इसी बात को अगर नहीं समझ में आया तो हमने एक और लैंग्वेज लिखने की कोशिश आपके साथ की है, वो ये कि या फिर ऐसे समझो goodwill is a present value for excess of price paid for a business as a whole over the market value of all tangible net assets purchased. इसका मतलब, इसका मतलब अगर ये एक बिजनेस है, इस बिजनेस के पास एक टेंजिबल एसेट्स हैं, एक इनटेंजिबल एसेट्स हैं, और इस इनटेंजिबल एसेट को हम Goodwill बोलते हैं। ये टेंजिबल एसेट्स मान लीजिए दो करोड़ के हैं। एक व्यक्ति आया और उसने कहा मैं इस बिजनेस को खरीदना चाहता हूं। हमने कहा बताओ क्या दोगे? उनने कहा कि ये तो दो करोड़ के आपके पास मशीनरी, फैक्ट्री, बिल्डिंग, स्टॉक ये सब है, मैं आपको इसके लिए तीन करोड़ देने को तैयार हूं। तो हमने तीन करोड़ में बेचा, तो तीन करोड़ में से अगर दो करोड़ ये हैं तो एक करोड़ Goodwill का हो गया। इसी बात को हमने लिखा है कि टेंजिबल एसेट से ज्यादा का जो वैल्यू मिलती है उसे हम Goodwill बोलते हैं। अच्छा, अब क्या है ना कि आप थोड़ा सा टेंशन में आ जाओगे, सर कितनी टेक्निकल बातें आपने हमारे साथ कर दी। अरे नहीं बेटे, अ-, अगर मैं सीधा Goodwill को समझाना शुरू करता तो आप कहते कि सर आप में और फिर वो बाकी सारी वीडियोस जो यूट्यूब में हम देखते हैं क्या फर्क हो गया। <laughs> तो पहले कुछ समझाओ, तो समझाया है, इसमें से कुछ रटना नहीं है, जितना समझ में आ गया ठीक है, बाकी जब प्रैक्टिकल करेंगे तो मेरी एक एक लाइन आपको अपने आप समझ में आ जाएगी। अभी मैंने इतना बताया कि Goodwill एक ऐसी इनटेंजिबल एसेट होती है जिसकी वजह से बिजनेस को एक्स्ट्रा इनकम जनरेट होने लगती है, बस। अब अगर इसकी वैल्यू कह दें तो वो वैल्यू ऑफ Goodwill हो जाएगी, और वो हम इस पूरे चैप्टर में आपको बार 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 बताएंगे। तो Goodwill मतलब एक्स्ट्रा इनकम की वैल्यू, Goodwill मतलब एक्स्ट्रा इनकम अर्न करने की जो ताकत है। ठीक है सर। अब इनटेंजिबल की वजह से ना स्टूडेंट कई बार ना दो कंसेप्ट में कंफ्यूजन कर जाते हैं, हालांकि सभी नहीं करते, 90% तो इस कंफ्यूजन से बाहर आ जाते हैं, 10% विद्यार्थी ऐसे होते हैं जो गलती करते हैं। पहला, मैंने आपसे कहा कि goodwill is an intangible asset, मतलब इसकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं है, ये दिखाई नहीं देता, ये केवल महसूस होता है। एक और हमारे पास ना कंसेप्ट आता है जिसे अकाउंटिंग में हम बोलते हैं फिक्टिशियस एसेट्स।
फिक्टिशियस का मतलब है कि वो बर्बाद हो चुके हैं, नुकसान हो चुका है। तो ये जो एसेट हमारे लॉस्ट हो चुके हैं उनको बोलते हैं फिक्टिशियस एसेट्स। इसके अगर मैं कुछ एग्जाम्पल कहूं, डिटेल में नहीं जाऊंगा, तो एक तरीके से इसको हम प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस का नाम देते हैं। मतलब ये खर्चा था, इसको बैलेंस शीट में रहना चाहिए था, लेकिन ये बैलेंस शीट में ना रहकर, सॉरी, इसको पी एंड एल में रहना चाहिए था। खर्चे कहां रहते हैं? पी एंड एल में, लेकिन ये कहता है कि नहीं नहीं मुझे बैलेंस शीट में ले चलो, बैलेंस शीट में ले चलो, ले आए भाई, मजबूरी है, अकाउंटिंग की कुछ मजबूरियां होती हैं, हम इनको ले आए। तो अब ये बैलेंस शीट में एसेट साइड पे आ गया, तो अब इसको एसेट्स की संज्ञा मिल गई, और इस संज्ञा, इस जो नाम इसको हमने दिया, हमने इसको नाम दे दिया फिक्टिशियस एसेट्स। तो कई बार ना हमारे पास एडवर्टीजमेंट, सस्पेंस, ऐसे कुछ नाम बैलेंस शीट में आ जाते हैं और उसे हमारी अकाउंटिंग बोलती है फिक्टिशियस एसेट्स। और उन फिक्टिशियस एसेट्स में और Goodwill में अंतर होता है, Goodwill इंटेंजिबल होता है, फिक्टिशियस नहीं होता है। सर सर एक बात बताओ, एक कंपनी है किंगफिशर, वो किंगफिशर कंपनी का मालिक जो है ना वो विदेश में भाग गया, उसकी कंपनी लॉसेस में चलने लगी। या अनिल अंबानी की कंपनीज भी ना नुकसान में चल रही हैं, जैसे कि रिलायंस पावर नाम की उसकी एक कंपनी है। तो कई बार क्या होता है, कंपनीज जो होती हैं पहले प्रॉफिटेबल होती हैं और बाद में वो लॉस मेकिंग हो जाती हैं। तो अगर कोई कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी हो जाए तो उस कंपनी की बैलेंस शीट में अगर Goodwill अपीयर कर रही हो तो वो भी लॉसेज में कन्वर्ट हो जाती है। और कई बार कुछ लोग एग्जाम्पल दे के जिद करते हैं कि गगन सर आपने तो कहा था Goodwill इंटेंजिबल होती है, लेकिन एक लॉस मेकिंग कंपनी की बैलेंस शीट में अगर Goodwill आ रही है तो वो तो फिक्टिशियस होती है। तो वो एक एक्सेप्शनल सिचुएशन है बेटे। नॉर्मल सिचुएशन जो हमारी नॉर्मल अकाउंटिंग का कंसेप्ट कहता है वो goodwill is an intangible asset. एक कंपनी प्रॉफिटेबल होती है तभी उसको एक्स्ट्रा प्रॉफिट हो रहे होते हैं। फ्यूचर में अगर वो कंपनी लॉसेज में चली जाए तब एक्सेप्शनल केसेस में वो इंटेंजिबल से फिक्टिशियस में कन्वर्ट होती है। पर अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि whether goodwill is intangible asset और फिक्टिशियस एसेट, तो आपने कहना है इंटेंजिबल एसेट। ठीक है, बाकी मुझसे जिद मत करना, आगे आपकी मर्जी है। तो हमने एक बात लिखी है कि सभी बच्चे इस बात को ध्यान रखेंगे कि Goodwill जो है वो इंटेंजिबल एसेट है, ना कि वो फिक्टिशियस एसेट है। ये एक नॉर्मल सिचुएशन है, बाकी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन से आप उसको जैसे भी प्रूव करना चाहें वो हम उस झंझट में नहीं पड़ते। Fictitious assets are those assets which have no realisable value. ठीक है जी, तो मुझे बताएं Goodwill का मीनिंग समझ में आया? हाँ सर, Goodwill का मीनिंग समझ में आया। इसका मतलब है एक कंपनी जिसका गुड नेम है, जिसकी वजह से लोग उसकी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं, उसका सामान ज्यादा बिकने लगता है और उसको एक नॉर्मल बिजनेस से ज्यादा प्रॉफिट होने लगता है। ठीक है, इतना बहुत है।
सर सर ये बताओ अचानक पार्टनरशिप पढ़ते पढ़ते हमें इनकी जरूरत क्यों पड़ने लगी? एग्जाम में आपसे पूछेगा थ्योरी में कि बताइए भाई आपको पार्टनरशिप में ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि आप Goodwill की बातें करने लग गए। बिजनेस का मतलब होता है profit, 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 extra profit, extra profit, इसी के लिए तो पूरी जोर लगाया जाता है। तो सर ऐसा बताइए Goodwill को वैल्यू करने की क्या आवश्यकता थी, वो एग्जाम में आपसे पूछेगा, तो आप एक बार रीड कर लेंगे बस, ठीक है। मैं अगर रीड नहीं करवाऊंगा तो कुछ बच्चे जो होते हैं ना वो फिर रीड नहीं करते। तो Goodwill को वैल्यू करने की जरूरत पड़ती है when there is a change in profit sharing ratio. तो हम जब अगला चैप्टर आपको पढ़ाएंगे उसमें हम ये कहेंगे कि एबीसी पार्टनर थे, उनके मन में आया कि भैया हम अपनी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो को बदलते हैं, तो फिर ऐसे में हमें Goodwill की जरूरत पड़ जाएगी। इसीलिए बुक ने कहा कपूर साहब पहले बच्चों को Goodwill के बारे में बताओ, फिर हम नेक्स्ट चैप्टर में change of profit sharing ratio की बात करेंगे, ठीक है जी। When a new partner is admitted into the partnership, उसके अगले चैप्टर में हम आपके साथ बात करेंगे कि ए और बी दो पार्टनर थे, उन्होंने कहा भाई एक नया पार्टनर आ रहा है सी, तो जब एक नया पार्टनर आएगा तो Goodwill की बात होगी। When a partner retires और डाइज, एक पार्टनर रिटायर हो गया कि भाई अब बहुत व्यापार कर लिया, अब मैं सुख चैन की जिंदगी जीना चाहता हूं, तो भाई मैं बिजनेस से जा रहा हूं, मुझे मेरा हिसाब कर दो। एक व्यक्ति अपनी मर्जी से चला जाता है और एक को कोरोना जैसी बीमारियां मजबूरी से बाहर ले जाती हैं, दुखद बातें हो जाती हैं। तो जब भी पार्टनर चाहे वो अपनी मर्जी से जाए चाहे प्रभु उसको जबरदस्ती भेज रहे हो, तो भाई उसका हिसाब तो करना पड़ेगा ना, तो Goodwill की बात तब भी होगी। When partnership business is sold as a going concern, देखो बिजनेस जो है जब तक चलता रहेगा तब तक प्रॉफिट जनरेट करता रहेगा। पार्टनर कह रहे हैं हम तो बूढ़े हो गए, हमारे बच्चे फॉरेन में सेटल हो गए, हमारे बच्चे तो डॉक्टर बन गए, उनका बिजनेस में इंटरेस्ट ही नहीं है, तो क्या करेंगे, हमने इतनी मेहनत की बेकार जाएगी। वो कह रहे भाई अपना बिजनेस सेल कर दो। अब बिजनेस के अंदर एक तो होते हैं टेंजिबल एसेट्स, वो तो आपने सेल कर दिए कोई बात नहीं, लेकिन जो इनटेंजिबल एसेट है उसकी भी सेल होगी। तो यानी कि अगर आप अपने बिजनेस को बंद नहीं कर रहे हैं, आगे किसी और को सेल कर रहे हैं और वो आपके बिजनेस को कंटिन्यू करने वाला है, तो ये प्रॉफिट उसको भविष्य में मिलने वाले हैं, तो वो आपको पैसा देगा। तो अगर आप अपने बिजनेस को सोल्ड कर देते हैं as a going concern, going concern का मतलब है कि आपका बिजनेस भविष्य में चलने वाला है, वो बंद नहीं होगा। कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि चलो भाई हमें नहीं करना बिजनेस, बंद कर दो। हम कह रहे हैं तेरी Goodwill है, कह रहे हैं बाहर में Goodwill, जब बच्चे ही नहीं करना चाहते तो मैं क्या करूं, बंद कर दो, मैं अपना नाम किसी को नहीं दूंगा, मेरी नाम को ये बिगाड़ देंगे मिलावट करके, मैं तो एकदम ईमानदारी से बिजनेस किया है। तो जब आप अपने बिजनेस को चलती हुई हालत में किसी को सेल कर दो तब Goodwill की बात होगी। अच्छा, सर क्या ये आ, क्या ये बातें हमारे कोर्स का पार्ट है? नहीं, ये हमारे भविष्य के चैप्टर्स का पार्ट है, ये हमारे को नहीं पढ़ना। अच्छा, फिर उसके बाद ना एडवांस्ड लेवल पर कई बार ये पढ़ाया जाता है कि दो पार्टनरशिप फर्म थी, एक थी ए एंड कंपनी, दूसरी थी बी एंड कंपनी, और ये दोनों कंपनियों ने कहा कि चलो मिल करके हम A B and company business बनाते हैं। ए एंड कंपनी में ए और एक्स दो पार्टनर थे, बी एंड कंपनी में बी और वाई दो पार्टनर थे, और नई कंपनी में ए बी एक्स वाई चार पार्टनर बन जाएंगे। तो हालांकि बेटे हम अंग्रेजों के गुलाम रहे, मगर हमने कभी सबक नहीं सीखा। हम अंग्रेजों के गुलाम क्यों रहे? क्योंकि हम छोटे छोटे पार्ट्स में बटे हुए थे। बहुत इजीली अंग्रेज हमारे ऊपर आए और उन्होंने हमारे ऊपर अधिकार जमा लिया। फिर जब हमारी कंट्री आजाद होने वाली थी तो हमारी कंट्री के कुछ अच्छे नेता हैं, पटेल साहब हैं, उन्होंने कई छोटे छोटे प्रांतों को समझाया कि अलग अलग मत रहो, हमारे साथ रहो, बचे हुए रहोगे। मगर कश्मीर को बात समझ में नहीं आई। कश्मीर कहने लगा नहीं नहीं नहीं, मैं अलग रहूंगा, अलग रहूंगा। तो कश्मीर आज क्यों भुगत रहा है? इसीलिए भुगत रहा है। अभी भी कुछ स्टेट्स ऐसी हैं, वो कई बार अजीब बातें कर देती हैं कि जी हमें अलग कर दो, हमें अलग कर दो। तो ठीक है, अलग हो जाओ, कोई बात नहीं, लेकिन एक साथ जुड़े हुए रहो। अगर आप कंट्री से अलग हो जाओगे तो नुकसान होगा। फायदा किसमें है? मिल के रहने में। तो बिजनेस में भी ऐसे ही होता है कि जब दो कंपनीज अलग अलग होती हैं तो उन्हें समझ में आता है कि यार हम नुकसान कर रहे हैं, क्यों ना हम मिल जाएं। इसका एक एग्जाम्पल था, अगर आपको ध्यान हो तो वोडाफोन कंपनी और आइडिया कंपनी का आपस में मर्जर हुआ था, लेकिन वो कंपनीज थी। पार्टनरशिप में भी ऐसा होता है कि एक पार्टनरशिप दूसरी पार्टनरशिप के साथ मर्ज हो जाएगी। जब मर्ज हो जाएगी तो उसको हम बोलते हैं एमलगमेशन या एमलगमेट होना। तो एमलगमेट का मतलब होता है दो लोगों का जुड़ के एक हो जाना, बस। तो जब वो दो लोग जुड़ के एक होंगे तो हिसाब किताब करने के लिए हमें उन दोनों की Goodwill की जरूरत पड़ेगी, वैल्यू निकालने की। फिर होता है कि सर मेरी पार्टनरशिप फर्म है लेकिन मेरा बिजनेस बहुत अच्छा चलने लग गया है। पार्टनरशिप फर्म में ना कुछ बुराइयां हैं लॉ की नजरों में, जिन्हें दूर किया जा सकता है अगर हम उसे कंपनी फॉर्म में कन्वर्ट कर लें। तो हम अगर अपनी पार्टनरशिप फर्म को कंपनी में कन्वर्ट कर लें तो भी हमें Goodwill की वैल्यूएशन की जरूरत पड़ेगी जब आप पार्टनरशिप फर्म को कंपनी में कन्वर्ट करेंगे। इन पांच छह केसेस में से कोई भी तीन या चार केसेस आपने याद कर लेने हैं और वो बहुत इजीली याद हो जाएंगे क्योंकि वो आपके आगे आने वाले चैप्टर्स के ही नाम है। अच्छा सर ठीक है।
सर Goodwill समझ में आ गया, ठीक है जी, इनटेंजिबल होता है ये भी समझ में आ गया, ये भी समझ में आ गया कि नीड क्यों पड़ी। अब वापस चलते हैं। सर एक बात बताइए कि मारुति कंपनी या फिर हुंडई कंपनी ये टाटा कंपनी से ज्यादा या जो आपने एग्जांपल दिए उन कंपनी से ज्यादा प्रॉफिट कमाती है तो क्यों कमाती है? या कोई भी बिजनेस अगर आप देखते हैं कि कोई भी बिजनेस अगर ज्यादा प्रॉफिट कमाता है तो क्यों कमाता है, उसकी क्या वजह है? देखिए <clears throat> जनरल सा रूल है, आप अपने लाइफ में अगर कहीं पर भी इसको अप्लाई करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे कि हम मान लीजिए स्कूल की बात करते हैं, हम कहते हैं यार हमारा स्कूल कौन सा है, अच्छा अगर मुझे अपने बच्चों को पढ़ाना होगा तो मैं मॉडर्न स्कूल में पढ़ाऊंगा, डीपीएस में पढ़ाऊंगा, यहां पढ़ाऊंगा, वहां पढ़ाऊंगा। इसका मतलब स्कूलों की बात आई तो आपके मन में किसी एक स्कूल का नाम आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि उस स्कूल की Goodwill है। अब सर ये मॉडर्न स्कूल या डीपीएस की Goodwill क्यों है, ये आप समझ सकते हैं, इसलिए मैंने एग्जाम्पल दिया। अगर आप कोई बिजनेस की बात करें तो कोई बिजनेस एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमा रहा है, क्यों एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमा रहा है, सोचे कौन से कारण है, उसी को हम बोलते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग Goodwill. तो एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमाने की कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, कोई एक फैक्टर नहीं होता, कई सारे फैक्टर्स इसके हो सकते हैं। आपसे अगर वो एग्जाम में पूछे कि बताएं कौन से फैक्टर्स हैं जिनसे हमारी Goodwill बनती है, तो मैं आपको यहां पे दिखा देता हूं कि अगर मैं आपके साथ बुक में बात करूं तो आप बुक में ना यहां पर, ठीक है, ये देखिए, ये दिया हुआ है फैक्टर्स अफेक्टिंग Goodwill. Goodwill किन कारणों से बनती है, तो ये बहुत ही ना सिंपल रीजन होते हैं, आप इन्हें अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, इसीलिए मैंने यहां पर इनको इंक्लूड नहीं किया, केवल इनकी हेडिंग्स को इंक्लूड किया है। तो आइए मेरे साथ साथ समझते हैं। अगर किसी बच्चे की एक्सप्लेनेशन पावर कमजोर हो तो वो बुक से इसके लिए दो दो लाइनें रट लेना। पहला नंबर वन, सर मुझे बिजनेस में दूसरे के मुकाबले एक्स्ट्रा प्रॉफिट होता है, क्यों? इसका एक कारण हो सकता है नेचर ऑफ बिजनेस। बेटे जो लोग मेडिकल लाइन में हैं उनसे आप जाकर के पूछिए, वो आपको भले सच बताएं या ना बताएं, लेकिन सच तो यही है कि एक बिजनेस अगर केमिस्ट शॉप की अगर मैं बात करूं और दूसरी तरफ अगर मैं किसी और बिजनेस की बात करूं, जैसे मान लो बगल में एक डिपार्टमेंटल स्टोर है या पड़ोस में आप देख रहे हैं कोई शॉप चल रही है जो कि क्रॉकरी सेल कर रही है, कोई भी शॉप है, तो वो भी बिजनेस कर रहा है और वो भी बिजनेस कर रहा है, तो आपको पता चलेगा कि केमिस्ट के बिजनेस में ज्यादा प्रॉफिट होता है। अब आप कहोगे क्यों?
अरे जब आप बीमार पड़ेंगे तो आप फटाफट केमिस्ट शॉप पे जाएंगे मेडिसिन लेने के लिए, और आपको पता है सभी लोग जो हमारा रहन सहन है, हम सभी लोग बीमार हैं तो हमें केमिस्ट के पास भागना ही भागना है। और फिर जो केमिस्ट के पास जो मेडिसिन मिलती है उनमें एक दो परसेंट का नहीं, एक एक हजार परसेंट का प्रॉफिट मार्जिन होता है। तो नेचर ऑफ बिजनेस भी एक फैक्टर होता है। तो जब इंसान बिजनेस करेगा तो वो सोचेगा अभी मैं कौन सा बिजनेस करूं, किसमें ज्यादा प्रॉफिट होता है, तो इस तरीके से वो डिसाइड करते हैं। तो नेचर ऑफ बिजनेस, इसका मतलब अगर आप ग्रोसरी स्टोर चलाएंगे तो कम प्रॉफिट होगा, अगर आप मेडिकल स्टोर चलाएंगे तो ज्यादा प्रॉफिट होगा। अब आप ये मत कहना फिर सर लोग ग्रोसरी का स्टोर चलाते ही क्यों है। दूसरा होता है एफिशिएंसी ऑफ मैनेजमेंट। अब मैं भी टीचिंग लाइन में हूं तो मुझे प्रॉफिट थोड़ा कम होता है, लेकिन आप कहें सर बड़ी बड़ी कंपनी की बात करो, अनअकैडमी, बायजू, इनको बहुत ज्यादा होता है क्योंकि उनकी मैनेजमेंट मेरे से ज्यादा एफिशिएंट हो सकती है। तो एफिशिएंसी ऑफ मैनेजमेंट भी एक कारण होता है जिसकी वजह से बिजनेस में प्रॉफिट होता है। सर क्या इन दोनों बातों का होना जरूरी है? नहीं बेटे, इनमें से कोई भी फैक्टर हो सकता है, सारे भी हो सकते हैं, कुछ हो कुछ ना हो, ऐसा भी हो सकता है। तो इन सारों में से कोई भी फैक्टर Goodwill जनरेट कर सकता है, सारे भी कर सकते हैं। तो अगर किसी बिजनेस की मैनेजमेंट बहुत अच्छी होती है तो उसको बहुत प्रॉफिट हो रहा होता है। जैसे कि हो सकता है आपको लगता हो अडानी या अंबानी को ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है, तो हो सकता है उनकी मैनेजमेंट ज्यादा अच्छी है। तीसरा होता है लोकेशन ऑफ बिजनेस। कई बार क्या होता है कि किसी कंपनी को एक कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है, लैंड मिली हुई है, वो एडवांटेजियस पोजीशन पे है। दूसरी कंपनी को जो लैंड मिली हुई है वो एडवांटेजियस पोजीशन पे नहीं है, तो उसको प्रॉब्लम हो जाती है। यानी लोकेशन ऑफ बिजनेस, यानी कि फैक्ट्री की लोकेशन का होना, आपके ऑफिस की लोकेशन का होना, आपके शॉप की लोकेशन का होना, आपके गोडाउन की लोकेशन का होना, यह भी एक फैक्टर हो सकता है कि आप किसी को कहते हुए सुनेंगे यार हमें प्रॉफिट कम क्यों होता है, क्योंकि हमारी फैक्ट्री जो है वो आ, किसी ऐसी जगह पर है जहां से रॉ मटेरियल मिलना मुश्किल है। इस तरीके से दिक्कत हो सकती है। अब आप अपनी फैक्ट्री पहाड़ों के इलाके में जाके लगानी पड़ जाए तो क्या होगा? अगर आपकी फैक्ट्री या आपका वेयर हाउस या आपका गोडाउन सी के पास हो तो वहां से आप इजीली अपने गुड्स एक्सपोर्ट कर सकते हैं, तो लोकेशन का बहुत एडवांटेज है। अगर आप थोड़े बड़े होते तो मैं आपको समझाता कि चाइना ये ड्रामेबाजी क्यों करता है, सी रूट के ऊपर अपना कब्जा क्यों जमाना चाहता है। ठीक है, ठीक है सर, अभी ये बातें मत बताना, बहुत बड़ी बातें हो जाएंगी। फिर आता है sir quality of product. Sir इसमें तो हम आपको एग्जांपल देंगे मैगी का। हमें मैगी का टेस्ट ज्यादा अच्छा लगता है, रामदेव की मैगी का टेस्ट कम अच्छा लगता है, तो ये क्वालिटी की बात है।
फेवरेबल कॉन्ट्रैक्ट्स, कई बार ऐसा होता है कि किसी कंपनी को कुछ कॉन्ट्रैक्ट मिले होते हैं, लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट, जिसकी वजह से उसको अच्छा प्रॉफिट हो रहा होता है। जैसे गवर्नमेंट अगर अपना कोई काम करवाती है और वो इन्फोसिस से कहती है कि हमारा टैक्सेशन जो जीएसटी है उसका सॉफ्टवेयर आप बनाओगे। अब एक सॉफ्टवेयर कंपनी नॉर्मल कंपनी है, उसके पास कोई गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं है तो उसे कम प्रॉफिट होगा, और जिसके पास गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट होंगे उसके पास ज्यादा प्रॉफिट होगा। अब बच्चा कई बार ना इस लेवल पे सोच में पड़ जाता है कि सर गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट होने से ज्यादा प्रॉफिट कैसे होता है, गवर्नमेंट तो मुफ्तखोरी के काम करती है। तो जाके अपने पेरेंट्स के साथ पूछना, डिस्कस करना, तो वो बताएंगे। अब आता है जी एज ऑफ अ बिजनेस। तो हमने निशान से कंपनी, निशान कंपनी से पूछा कि आपको हिंदुस्तान में ज्यादा प्रॉफिट नहीं होता, सुना है आपका व्यापार इंडिया में तो बंद होने वाला है, मारुति तो बल्ले बल्ले है। तो निशान कंपनी कहती है वो पहले आ गई थी ना, मतलब जब कोई कंपनी नहीं थी तो मारुति थी, इसीलिए उसको एडवांटेज मिल गया, अगर हम आए होते तो फिर बात ही कुछ और होती। तो एज ऑफ अ बिजनेस भी एक एडवांटेज होती है। अब किया कंपनी कह रही थी हम तो आते ही धूम धड़ाका मचा दिया हमने, बिजनेस तो हमने भी किया है, हमारा भी नाम काउंट होता है, तो ठीक है। निसान कह रही है, रिनॉल्ट कंपनी कह रही है, भैया हर कोई तुम्हारी तरह सौभाग्यशाली नहीं है। अच्छा सर ठीक है। उसके बाद आता है एक्सेस टू सप्लाईज। अब मान लो मैं आपसे कार कंपनी की बात करूं तो कार कंपनी में आजकल क्या है, होड़ लग गई है कि भैया इलेक्ट्रिक कार बनाओ। तो इलेक्ट्रिक कार बनाने के लिए बेटे बैटरी चाहिए, और बैटरी बनाने के लिए कुछ रॉ मटेरियल चाहिए। हो सकता है आपके पास उस रॉ मटेरियल की एक्सेस ना हो, तो वो रॉ मटेरियल जो होता है वो ज्यादातर ऑस्ट्रेलिया में शायद मिलता है, और वहां की जो माइंस हैं उन माइंस के ऊपर चाइनीज कंपनीज ने अपना दावा ठोक रखा है या टेंडर भर के उनको ले लिया है। तो आपको वहां से बैटरी के लिए रॉ मटेरियल मिलेगा ही नहीं, आपको वो बैटरी चाइना से परचेज करनी पड़ेगी। तो एक्सेस टू रॉ मटेरियल भी एक उसका कारण हो सकता है। पेटेंट्स, पेटेंट्स होता है कि आपके पास मतलब किसी काम को करने का आपके पास कोई फॉर्मूला था या तरीका था और आपने उसको रजिस्टर करा लिया, तो अब आप ही बना सकते हैं, कोई दूसरा बना नहीं सकता, उसको बोलते हैं पेटेंट्स। ठीक है, तो तीन बातें मैंने आपको बता दी थ्योरी ऑफ Goodwill में, मीनिंग, उसकी वैल्यूएशन क्यों और कब करनी पड़ रही है, और कौन से फैक्टर ऐसे हैं जो बिजनेस को ज्यादा प्रॉफिट अर्न करने में मदद कर रहे हैं। एक लास्ट पॉइंट मेरे पास और है जिसके बारे में कभी-कभी बात होगी, वो ये है कि एक तो होती है परचेज Goodwill और एक होती है सेल्फ जनरेटेड Goodwill. इसका कभी-कभी जिक्र आएगा।
ज्यादातर हम इस चैप्टर में जो पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे सेल्फ जनरेटेड Goodwill के बारे में। तो सर परचेज Goodwill क्या है? इसका मतलब Goodwill को मैंने खरीद लिया, that is called purchased goodwill. सुन के नाम थोड़ा अजीब लगता है कि परचेज्ड Goodwill मतलब मुझे एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमाना था, इसीलिए मैंने उस एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमाने की जो एबिलिटी थी उसको दूसरे से परचेज कर लिया। तो जो आजकल यही ट्रेंड होता है, जो फाइनेंशियली स्ट्रांग लोग हैं वो ऐसी कंपनीज को ढूंढते हैं जिन्हें एक्स्ट्रा प्रॉफिट होता है और उन्हें कहते हैं आप मुझसे पैसा ले लीजिए, अपना बिजनेस मेरे नाम कर दीजिए। तो मैंने एक्स्ट्रा प्रॉफिट कैपेसिटी को खुद नहीं बनाया, मैं बाजार से खरीद के लाया। तो मेरे पास जो एडवांटेज आई उस एडवांटेज का नाम होगा परचेज्ड Goodwill. Accounting के पॉइंट ऑफ व्यू से यहां देखिए, purchase goodwill is that goodwill which is purchase from other entity. इसका मतलब यह है कि एक बिजनेस दूसरे बिजनेस को परचेज करता है। अभी आप देखेंगे ना तो मेरे ख्याल से जहां तक मुझे ध्यान आता है शायद बायजू ने आकाश को परचेज कर लिया है, ऐसा मुझे आइडिया है कि हुआ था। तो बायजू भी एक एजुकेशन कंपनी है, आकाश भी एक एजुकेशन कंपनी है। तो बायजू ने आकाश को खरीद लिया, आकाश की एक अपनी Goodwill थी, अब वो Goodwill बायजू के पास आ गई। तो बायजू क्या कहेगी कि भाई मैंने इसके पैसे दिए। ऐसे ही जहां तक मुझे ध्यान आता है फेसबुक ने शायद WhatsApp को परचेज किया है, तो फेसबुक की अपनी Goodwill है, WhatsApp की अपनी Goodwill है। तो फेसबुक ने काफी पैसे दिए WhatsApp को कि भाई अब तू हमारे पास आ जा। तो WhatsApp की Goodwill के पैसे फेसबुक ने दिए। तो फेसबुक कंपनी जब अपनी बैलेंस शीट बनाएगी तो वो Goodwill की वैल्यू दिखाएगी। अब वो Goodwill कौन सी होगी? That is known as purchase goodwill. एक होती है सेल्फ जनरेटेड Goodwill, जिसे आप नॉन परचेज Goodwill कहते हो, लेकिन ज्यादा पॉपुलर नेम इसका होगा self generated. Self generated goodwill होती है जो कि अर्न की जाती है, कमाई जाती है बाय द एफर्ट्स, मेहनत कीजिए और उसको कमाइए, या फिर फ्रॉम फैक्टर्स अफेक्टिंग Goodwill. इसका मतलब जैसे हमने आपको बताया था कि आपने बिजनेस शुरू किया, उसके ऊपर आपने मेहनत की और मेहनत करके आपने अपने कस्टमर्स का विश्वास जीता, लोग आपको एक एफिशिएंट मैनेजमेंट मानने लगे, आपने अपने लिए कॉन्ट्रैक्ट अरेंज किए, ये सब चीजें आपने की और इसीलिए आप एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमा रहे हो, तो इसे हम बोलते हैं सेल्फ जनरेटेड Goodwill. सर देखो ना, परचेज करने से अच्छा तो होता है कि सेल्फ जनरेट करो। बिल्कुल ठीक बात है, सेल्फ जनरेट, लेकिन सेल्फ जनरेट करना आसान बात भी नहीं होती। तो हमें तो अकाउंटिंग करनी है, तो हम अकाउंटिंग करते हुए आपको बताना चाहते हैं कि जब मैं अकाउंटिंग की बात करूंगा, जब मैं वैल्यूएशन की बात करूंगा, तो परचेज Goodwill के कंडीशंस अलग हैं, इसलिए उनकी वैल्यूएशन और ट्रीटमेंट थोड़ी सी अलग है और सेल्फ जनरेटेड की थोड़ी सी अलग है। हालांकि हमें ज्यादा कभी क्वेश्चन करते हुए सोचना नहीं पड़ेगा कि मैं परचेज Goodwill की बात कर रहा हूं या सेल्फ जनरेटेड की बात कर रहा हूं, लेकिन एक बार अगर मैं आपको बताऊंगा तो आपको आगे कंफ्यूजन अगर आनी भी होगी तो वो हट जाएगी।
अब ना कुछ लोग अकाउंटिंग को लेकर के झगड़ा करते रहते हैं कि मैं अकाउंटिंग का बड़ा टीचर हूं, मैं अकाउंटिंग का बड़ा टीचर हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, मैं हूं, मैं ये, मैं वो, मैं ये, मैं वो। क्या हो जाएगा? कुछ नहीं होगा, क्योंकि accounting is an art, it is an art of recording. और आर्ट क्या है भाई? किसी ने बताया है उसको आपने फॉलो करना है। अब अगर आप कहोगे कि ये गलत है सही है, तो वो कहेगा कि भाई एक बात बताओ, मैंने आपसे कहा था ऐसा करना है तो आपको ऐसा करना है, इसमें सही गलत की बातें नहीं है। ये कोई साइंस नहीं है कि तुम सही गलत की लड़ाई लड़ने लग जाते हो। बहुत सारे टीचर आपस में लड़ते हैं, नहीं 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 वो गलत ट्रीटमेंट बता रहा है, मैं सही ट्रीटमेंट बता रहा हूं। हम बोलेंगे भाई एक बात बताओ, अकाउंटिंग तो एक विचार है, किसी ने बताया था और मैं उसको फॉलो कर रहा हूं और तुम उसमें भी झगड़ा कर रहे हो। मतलब ये कि अगर मेरी बुक में कुछ लिखा हो तो मेरी टीचर कहेगी नहीं गगन ऐसा होता है, दूसरी बुक में कुछ और लिखा हो तो वो कहेगा नहीं नहीं ऐसा होता है, मेरे गुरु ने तो ऐसे बताया था, ऐसे होता है। तो ऐसे में झगड़ा हो जाएगा ना, कोई साबित नहीं कर पाएगा कौन सही है और कौन गलत है। तो अकाउंटिंग के अंदर ऐसे कई सारे मुद्दे हो सकते हैं जिनमें डिस्प्यूट हो जाएगा और ये नहीं कहा जा सकता कौन सही है और कौन गलत है। तो इसीलिए कोशिश की गई कि हम उन अकाउंटिंग की प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करें बाय इशूइंग स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट्स। तो अमेरिका में या इंडिया में भी अब या हर कंट्री में भी एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, सुप्रीम अकाउंटिंग ऑर्गेनाइजेशन, जो कि रूल्स दे देती है, कहते हैं कि झगड़ा मत करो, इन रूल्स को फॉलो करो, जिसे हम ज्यादातर ना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के नाम से बुलाते हैं। हमारे इंडिया में ये काम institute chartered accountants of India को दे दिया। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है ए एस ट्वेंटी सिक्स, वो ये कहता है कि जो Goodwill आप परचेस करके लाएंगे वो आप अपनी बुक्स में, मतलब अपनी बैलेंस शीट में आप उसको शो कर सकते हो। Purchased goodwill can be shown in the books, यानी आप अपनी बैलेंस शीट में परचेज Goodwill शो कर सकते हो। क्यों? As it is evidenced by payment. अगर फेसबुक ने WhatsApp को पैसे दिए हैं तो इस बात के सबूत मौजूद हैं, इसीलिए अकाउंटिंग कहती है फेसबुक को कि तू WhatsApp वाली जो Goodwill तूने खरीदी थी वो अपनी बैलेंस शीट में दिखा दे। अब बहुत बड़ी वैल्यू है उसकी। अब फेसबुक कहता है कि भैया मेरी अपनी Goodwill कितनी बड़ी है ये बताओ, मैंने WhatsApp को खरीदा तो मेरी Goodwill तो उससे कई गुना बड़ी है। हमने कहा बिल्कुल ठीक है, तेरी Goodwill है, हम इंकार नहीं करते। तो self generated goodwill should not be recognised in the books of accounts और इन द बैलेंस शीट, ये बात ए एस सिक्स कहता है, ट्वेंटी सिक्स कहता है। तो फेसबुक कहता है क्या मेरी Goodwill नहीं है? हमने कहा है। कहता है वैल्यू निकालूं? हमने कहा निकाल ले। कहता है मैं अपनी बैलेंस शीट में दिखाऊंगा। हमने कहा नहीं भैया, अकाउंटिंग मना करता है। हमने कहा क्यों मना करता है? एसेट है, मैं तो दिखाऊंगा। हमने कहा देखो अब स्टैंडर्डाइज प्रैक्टिस चल रही है। स्टैंडर्डाइज प्रैक्टिस का मतलब है कि एक डॉक्यूमेंट इशू किया गया है, Goodwill से रिलेटेड वो बात कर रहा है तो उसको फॉलो किया जाएगा। अब आप गलत कर रहे हो।
अच्छा सर, अगर मैं Goodwill कहीं से खरीद के लाता हूं तो परचेज Goodwill, हाँ, अगर मैं खुद बनाता हूं तो सेल्फ जनरेटेड Goodwill. WhatsApp ने मेहनत की, अपनी Goodwill बनाई, लेकिन WhatsApp अपनी बैलेंस शीट के अंदर अपनी Goodwill नहीं दिखा सकता। जब WhatsApp को फेसबुक ने खरीद लिया तो फेसबुक अब जब बैलेंस शीट बनाएगा तो उसमें वो WhatsApp की Goodwill दिखा सकता है क्योंकि उसने उसके पैसे दिए हैं, लेकिन अपनी Goodwill नहीं दिखा सकता। अकाउंटिंग कहती है कि इसमें ना लोचा है, लोचा मतलब प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम मतलब वैल्यूएशन को सटीक तरीके से करना बड़ा मुश्किल काम होता है। तो ऐसे कंपनीज अपनी वैल्यू दिखा दिखा के अपने आप को मतलब वेल्दी बता सकती हैं और इससे रीडर को, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन के रीडर्स को कुछ गलतियां हो सकती हैं, तो उन्होंने मना कर दिया। सिर्फ आप बैलेंस शीट में परचेज Goodwill दिखाएंगे, सेल्फ जनरेटेड Goodwill नहीं दिखाएंगे। ठीक है। जब हम पार्टनरशिप में अकाउंटिंग का ट्रीटमेंट करेंगे तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स मेरे पास सेल्फ जनरेटेड Goodwill की बातें आएंगी। तब मैं बार बार आपसे कहूंगा कि इसको बुक्स में हम नहीं दिखाएंगे। तब आप कहेंगे सर क्यों नहीं दिखाएंगे, क्योंकि इसका रीजन AS 26 में कहा गया है। ओके, तो यहां पर हमारी थ्योरेटिकल बातें अब खत्म हो जाती हैं। अब सर इसकी वैल्यू कैसे निकाली जाए, तो परचेज Goodwill की वैल्यू निकालना तो बहुत ही आसान होता है भाई, आपने उसके पैसे दिए, उसकी वैल्यू निकालना बहुत आसान है। यहां देखिए, परचेज Goodwill की वैल्यू निकालना बहुत आसान है। हमने पूछा फेसबुक से कि भाई एक बात बता, तूने WhatsApp को कितने पैसे दिए, तो बहुत बड़ी फिगर है, मैं बोल भी नहीं सकता, इतनी बड़ी फिगर है। फिर हमने WhatsApp से पूछा कि तेरे पास नेट एसेट्स कितने हैं। नेट एसेट्स का मतलब होता है तेरे एसेट्स की वैल्यू और तेरे लाइबिलिटीज की वैल्यू कितनी है, निकाल ली। अब हमने फेसबुक से पूछा भाई तुमने पैसे कितने दिए, वो कहते हैं हमने पैसे इतने दिए। कहते हैं उसके एसेट्स और लाइबिलिटीज जो बैलेंस शीट में आ रहे थे वो कितने थे, इसमें से इसको माइनस करो, तो ये वाली वैल्यू हमेशा बड़ी होगी और ये वाली वैल्यू हमेशा छोटी होगी। जब आप इसमें से माइनस करोगे तो जो बैलेंस बचेगा वो Goodwill की वैल्यू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि बैलेंस शीट में तो केवल WhatsApp की बैलेंस शीट में तो केवल टेंजिबल एसेट्स थे, उसके पास अधिकार नहीं था अपनी Goodwill को बैलेंस शीट में दिखाने का। तो जब आपने WhatsApp को खरीदा तो उसके टेंजिबल एसेट्स आपके पास आ गए, साथ ही साथ उसका वो इनटेंजिबल भी आपके पास आ गया, और ये बात WhatsApp को मालूम थी। तो WhatsApp ने कहा कि जब मैं आपको अपना बिजनेस बेचूंगा तो ये जो दिख रहे हैं ना एसेट्स जिसकी वैल्यू यहां दिखाई दे रही है, इसके साथ साथ आपके पास कुछ एक्स्ट्रा भी तो आया है। फेसबुक ने कहा हाँ, उसी के लिए तो हम तुमसे खरीदने आए हैं। बेटे बाजार में मशीनरी मिलती है, फर्नीचर मिलता है, स्टॉक मिलता है, सब मिलता है, जाओ खरीद लो। कोई भी व्यक्ति किसी का बिजनेस उसकी Goodwill के लिए ही तो खरीदता है। तो फेसबुक ने कहा भाई तभी तो हम तेरे पास आए हैं, तो उसके जो एक्स्ट्रा पैसे हैं बता कितने लेगा। तो उन्होंने कुछ अपने चार्टेड अकाउंटेंट से पूछा होगा, चार्टेड अकाउंटेंट ने कुछ गणित करके बताया होगा कि भैया इतने पैसे और मांग लेना, तो that is known as goodwill. लीजिए बात समझ में आई।
सर बहुत ज्यादा बात समझ में नहीं आई तो कोई बात नहीं, धीरे धीरे आ जाएगी, घबराते क्यों हो। अभी जब प्रैक्टिकल आएगा तो ये बातें अपने आप माइंड के अंदर छपने लग जाएंगी, हाँ सर ने कहा था, ओके कोई दिक्कत की बात नहीं है, हमें समझ में आ गई। सर सेल्फ जनरेटेड की वैल्यू कैसे आएगी, तो इसके लिए कई सारे मेथड्स हैं जो हम आपके साथ प्रैक्टिकल सेक्शन में डिस्कस करेंगे। ओहो सर थ्योरी थ्योरी में बहुत टाइम लग गया, बहुत टाइम लग गया, अब क्या करें? तो आज कोई छोटी सी बात कर लेते हैं, छोटा सा प्रैक्टिकल कर लेते हैं, ठीक है। तो हमने आपके साथ ये समझा दिया कि भाई अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से Goodwill दो तरीके की है। वैसे Goodwill तो Goodwill होती है, लेकिन अकाउंटिंग कहती है परचेज है कि सेल्फ जनरेटेड है। इसकी वैल्यू कैसे निकालनी है ये प्रैक्टिकल पार्ट में अब हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज हम इसकी बात कर लेते हैं। सर क्या परचेज Goodwill की वैल्यू भी की जाएगी? बेटे ये इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन आपकी टीचर टेस्ट में पूछ ले, बोर्ड वाले कभी पूछ लें, तब आप कहोगे हो मैंने इसको क्यों नहीं पढ़ा, काश मैं पढ़ लेता। कितना आसान तो है। तो मैंने कहा चलिए मैं पढ़ा देता हूं। प्रैक्टिकल पार्ट, आहा बच्चे लंबी राहत की सांस ले रहे हैं, अरे सर थ्योरी पढ़ाते हो ना तो हमें नींद आने लगती है <laughs> प्रैक्टिकल पढ़ाओ। अजी रुको, तुम प्रैक्टिकल को ना सारा साल करते रहोगे फिर भी तुमसे क्वेश्चन नहीं बनेंगे। गलती जानते हो क्या होती है? हम जब थ्योरी को सुनते हैं ना, हम कहते हैं यार इसकी कोई जरूरत नहीं है, वही थ्योरी के पॉइंट्स आपको आगे चल के प्रैक्टिकल में गलतियां करवाते हैं, और फिर आप गलती सुधारने के लिए और प्रैक्टिकल और प्रैक्टिकल <laughs> और ज्यादा बनाते जाते हो। अरे थ्योरी की तरफ आते ही नहीं हो। प्रॉब्लम तब तक सॉल्व नहीं होगी जब तक थ्योरेटिकल बातों को नहीं समझ लोगे। मैंने आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताई थी क्या ना, कि भाई जो आपकी परचेज Goodwill होती है उसका ट्रीटमेंट अलग होगा और सेल्फ जनरेटेड का अलग होगा, ठीक है। सर परचेज Goodwill तो वो होती है जो हमने खरीदी, उसकी वैल्यू निकालने की जरूरत क्या है, वो तो बेचने वाला बताता है कि मुझे इसके पैसे बताओ कितने हैं, ठीक है। तो हमारी बुक में या बोर्ड में ना आपको सेल्फ जनरेटेड Goodwill के क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। तो अब मैंने जो आपको क्लास के स्टार्टिंग में बताया था कि आपने अपने चार पेजेस बुक के छोड़ दिए हैं रजिस्टर के, तो वहीं पर आप ये कंटिन्यूअसली ये सब नोट करते जा रहे हो, ये सब नोट करते जा रहे हो। मतलब आपने यहां से नोट करना शुरू किया, ये भी थ्योरी नोट कीजिए, ये पॉइंट नोट कीजिए, ये पॉइंट नोट कीजिए, और कंटिन्यूशन में ये प्रैक्टिकल वाला पार्ट भी नोट करना शुरू कर दीजिए। फिर जब आप एग्जाम में जाएंगे ना तो आपको चार पेजेस में पूरे चैप्टर के कंसेप्ट एक साथ मिल जाएंगे।
नाउ सबसे पहले सर परचेज्ड Goodwill की वैल्यू कैसे निकाली जाती है, तो हमने लिखा वैल्यूएशन ऑफ परचेज्ड Goodwill, अभी बताया था आपने कितना अमाउंट पे किया, मतलब सेलर ने आपसे कहा कि ठीक है मैं छोटा एग्जांपल लेता हूं, सेलर ने कहा कि भाई मेरे को पांच करोड़ रुपए चाहिए, ठीक है, आपने उसको पांच करोड़ रुपए दे दिए। यहां पे आपने लिखना है फाइव करोड़ परचेज कंसीडरेशन, मतलब आपने खरीदने के लिए क्या अमाउंट डिसाइड किया या क्या अमाउंट आपको पे करना है या आपने पे किया, उसको हम ऊपर लिखेंगे। फिर आपने जो बिजनेस परचेज किया उस बिजनेस में आपको कितने के एसेट्स मिले और कितनी की लाइबिलिटीज मिली। एसेट्स में से लाइबिलिटीज माइनस करेंगे तो हम उसे नाम देते हैं नेट एसेट्स। सपोज कीजिए एक कंपनी की बैलेंस शीट ऐसी है, इसके पास यहां पर फिक्स्ड एसेट्स हैं सात करोड़ रुपए के और यहां पर इसके पास लाइबिलिटीज हैं मान लीजिए चार करोड़ रुपए की, तो इसका मतलब सर इसके पास कैपिटल है थ्री करोड़। बैलेंस शीट की दोनों साइड बराबर होती है। सर ये फिक्स्ड एसेट्स कौन से हैं? यहां पर कोई भी एसेट हो, एक बात तय है कि इसके अंदर उसकी सेल्फ जनरेटेड Goodwill नहीं हो सकती, यानी ये सात करोड़ की जो वैल्यू है ये उन एसेट्स की है जो बैलेंस शीट में दिखाई दे रहे हैं। हाँ सर। नाउ जब भी हम कोई बिजनेस खरीदेंगे हम इससे पूछेंगे ये बता तेरे जो सात करोड़ हैं ये तो तेरी बुक वैल्यू है। कह रहे हाँ ये तो बुक में लिखी वैल्यू है। हमने कहा भाई इसकी मार्केट वैल्यू मुझे बता कितनी है। उसने कहा जी मेरे एसेट्स की मार्केट वैल्यू है 8.5 करोड़। इसका मतलब अगर मैं इसका बिजनेस खरीद रहा हूं तो जो इसके बैलेंस शीट के एसेट्स हैं वो भी मैं खरीद रहा हूं। अब मेरी मर्जी है मैं खरीदूं या ना खरीदूं, लेकिन मान लेते हैं कि मैंने इनको खरीदा तो साढ़े आठ करोड़ रुपए तो मुझे उसको एसेट्स के देने ही देने हैं, लेकिन साथ साथ ना उसकी लाइबिलिटी भी मेरी हो जाएंगी। हमने कहा कि भाई तेरी लाइबिलिटीज कितने की हैं? उसने कहा चार करोड़ की। मैंने कहा वो तो किताबों में दिख रही हैं, असलियत में कितनी है? वो कह रहा है यार असलियत में तो मेरी लाइबिलिटी जो है ना वो 4.5 करोड़ की है। तो हमने अगर किसी का बिजनेस खरीदा तो वो कह रहा है कि देखो मेरे एसेट्स की मार्केट वैल्यू साढ़े आठ करोड़ है, यानी मेरा बिजनेस खरीदने से आप साढ़े आठ करोड़ रुपए के अमीर हो जाएंगे। हमने कहा लेकिन साथ साथ तेरी लाइबिलिटी भी तो आएंगी साढ़े चार करोड़ रुपए की, तो मैं इससे गरीब भी हो जाऊंगा। कह रहे हाँ, तो इसका मतलब इतना मेरे पास आएगा और इतना मुझे तेरे नाम का देना पड़ेगा, तो मेरे पास नेट एसेट्स, फाइनली मेरे पास नेट एसेट्स कितने के आए? चार करोड़ के आए। इसी को मैंने यहां लिखा कि आपने पहले लिखना है market value of assets taken over, फिर आपने लिखना है मार्केट वैल्यू या agreed value of liabilities taken over. ठीक है, तो ये थी हमारी 8.5 करोड़, उसमें से जब मैं लाइबिलिटीज को माइनस करूंगा 4.5 करोड़, तो ये हो गई चार करोड़।
बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है, एक बार सुन लीजिए, बुक में इसके क्वेश्चन मिलेंगे नहीं, फिर ये कभी आ गया तो आपको दिक्कत करेगा। तो हमने कहा कि भाई जब तू एक व्यक्ति के एसेट्स खरीद के लाया साढ़े आठ करोड़ के, 8.5 करोड़, तुमने उसकी लाइबिलिटीज बाय की 4.5 करोड़, तो तुम्हें उसको जो मनी देना चाहिए वो 4 करोड़ देना चाहिए। कह रहे लेकिन भाई मैं उसको खरीदने गया था, उसके एसेट्स के लिए थोड़ी खरीदने गया था, मैं तो उसके नाम की वजह से खरीदने गया था और वो मुझे अपना बिजनेस 5 करोड़ से कम में देने को तैयार नहीं था। तो हमने कहा फिर ठीक है, तूने कितने पैसे दिए? हमने कहा जी 5 करोड़ दिए। तो तूने एक्स्ट्रा कितना दिया? 1 करोड़। वो कहलाएगा Goodwill और ये कहलाएगी उसकी परचेज्ड Goodwill. तो परचेज Goodwill निकालने का एक तरीका तो ये मैथमेटिकल इक्वेशन है, this is method 1। Method 1 क्या इसको आप कह सकते हैं प्रेजेंटेशन नंबर 1। या तो आप ऐसे निकाल लीजिए, या फिर इसका एक तरीका और है। दूसरा तरीका इसका क्या है वो समझ लीजिए। दूसरा तरीका मैंने आपके लिए यह लिखा है कि purchased goodwill can be calculated with the help of journal entry. यानी ये जो ऊपर का वर्किंग नोट है ना, ये आपको बनाने की जरूरत नहीं है। आप वर्किंग, अ, मतलब आप जर्नल एंट्री बनाते बनाते Goodwill की वैल्यू निकाल सकते हो। हमने कहा भाई ये कैसे? उन्होंने कहा देखो, purchase goodwill can be calculated with the help of journal entry, जो कि आप बनाएंगे for recording purchase of business. जब आप बिजनेस खरीदेंगे तो एक एंट्री होती है, वो एंट्री कहती है कि आपने एसेट्स खरीदा तो डेबिट कर दीजिए। मैंने कहा हमने एसेट्स खरीदे 8.5 करोड़ के, तो पहले एसेट्स को डेबिट कर दीजिए। फिर आपकी लाइबिलिटीज भी आई तो लाइबिलिटीज को क्रेडिट कर दीजिए। मैंने कहा 4.5 करोड़। और आपने जिससे बिजनेस खरीदा क्रेडिट द गिवर, वो सेलर भी आप क्रेडिट कर दीजिए। तो ये मैंने लिखा डेबिट what comes in, मेरे पास जो टेंजिबल एसेट्स आए एक एक करके डेबिट करता जाऊंगा। Machinery debit, furniture debit, building debit, land debit, stock debit, debtors debit, cash debit, bank debit, सब करूंगा। लेकिन कंसेप्ट तो मुझे पता है कि टोटल 8.5 करोड़ के ही आए हैं। साथ में सर लाइबिलिटीज भी आ गई तो लाइबिलिटीज क्रेडिट होती है, मैंने लाइबिलिटीज को भी क्रेडिट किया, ये टोटल थी 4.5 करोड़। क्रेडिट द गिवर, मैंने वेंडर को क्रेडिट किया, वेंडर मुझसे मांग रहा था 5 करोड़। तो हमारी अकाउंटिंग कहती है कपूर साहब जब आप एंट्री बनाओगे तो आप देखो क्रेडिट कितना है 9.5 करोड़, डेबिट कितना है 8.5 करोड़। इसका मतलब डेबिट में एक बैलेंसिंग फिगर है 1 करोड़, ये Goodwill हो गई।
सर ये डेबिट क्या हुई? वो कह रहा है कि देखो डेबिट what comes in, तुम्हारे पास क्या क्या आया था? मैंने कहा भाई मेरे पास उसके ना टेंजिबल एसेट्स आए थे। कहते ठीक है वो तो साढ़े आठ करोड़ के थे, तुम्हारे पास कुछ और भी तो आया था। हाँ मेरे पास उसके ना इंटेंजिबल एसेट्स भी आए थे। कह रहा तो बस वही तो तेरे को वैल्यू नहीं पता थी, बैलेंसिंग फिगर Goodwill हो गई। अच्छा सर इतना अगर मैं ना समझू तो रटलू काम चलेगा? मैंने कहा आपने लिखना है एसेट्स टेकन ओवर डेबिट, एक लाइन छोड़ देनी है, फिर लिखना है टू लायबिलिटीज टेकन ओवर और टू वेंडर। आपके पास इन तीनों की वैल्यू अवेलेबल है, एसेट्स की वैल्यू अवेलेबल है, लायबिलिटीज की वैल्यू अवेलेबल है, और वेंडर कितने पैसे मांग रहा है ये क्वेश्चन बता देगा। जब ये वैल्यूज आप प्लेस करोगे तो आपके पास एक बैलेंसिंग फिगर आएगी, इसे हम बोलते हैं Goodwill. मैं डेफिनेटली आपसे ये कह सकता हूं कि अगर आप लाइव क्लास कहीं से भी ऑनलाइन पढ़ रहे हो या आप किसी कोचिंग में जाके पढ़ रहे हो, आपको ये वाली एंट्री कोई भी नहीं बताने वाला। क्यों? वो कहेगा एग्जाम में तो आती नहीं, छोड़ो, टाइम क्यों लगाना, छोड़ दो। लेकिन रिकॉर्डेड क्लास में ना आप मजबूर हो, आपको वो सुनना पड़ेगा जो मैं सुनाना चाहता हूं, और मैं कुछ छोड़ूंगा नहीं। क्या है ना कि कभी एग्जाम में टेस्ट में कोई पूछ लेगा अच्छा ये क्वेश्चन, तो आपको दुख होगा, यार उस समय काश हमने दो मिनट इस पे भी दे दिए होते। ठीक है, तो ये आप, आपको मैंने समझा दिया, सिंपल सा कंसेप्ट है, एक बार बस मैंने बताना था सो that अगर कभी आपको सामने आ जाए तो दिक्कत ना हो। तो ये हमने खरीदा और हमने ये लिख दिया यहाँ पे नोट में कि अगर आप अबव एंट्री में बैलेंसिंग फिगर डेबिट की बजाय क्रेडिट में आ जाए then there is no goodwill. अगर सर ये डेबिट की बजाय बैलेंसिंग फिगर क्रेडिट में आ जाती तो इसका मतलब कोई Goodwill नहीं है। कभी बच्चा कहे सर Goodwill नेगेटिव हो गई, Goodwill नेगेटिव हो गई, ना बेटे ना, Goodwill कभी नेगेटिव नहीं होती। अच्छा सर अगर वो क्रेडिट में आ जाता तो, तो समझ लो फिर हम उसको कैपिटल रिजर्व लिख देते। सर लेकिन ये वाली बातें मेरे को कैसे समझ में आएंगी? मैंने कहा बेटे मैंने आपको ज्यादा समझानी भी नहीं है क्योंकि आपकी बुक में इसका कोई क्वेश्चन भी आपको नहीं मिलेगा, एक इलस्ट्रेशन मिलेगी बस, वो मैं आपको आज होमवर्क दे दूंगा। तो सर ये ब-, बाकी जो मैंने बिजनेस परचेज किया था पांच करोड़ रुपए में, इसकी पेमेंट भी तो करनी है, तो इसकी पेमेंट की आप एंट्री करना vendor account debit to cash या बैंक। तो ये एग्जाम में नहीं आता लेकिन आपकी बुक में दिया हुआ है, आपकी टीचर कभी भी पूछ सकती है, तो प्लीज छोटा सा पॉइंट है, छोड़ना मत, आप इसको होमवर्क में पढ़ेंगे। अच्छा सर ये जो मैं होमवर्क करूंगा तो ये जो चार पेजेस हमारे चल रहे हैं इसके बीच में मत करना, आप फिफ्थ पेज के ऊपर जा करके इलस्ट्रेशन नंबर वन सॉल्व करना। सर मेरे चार पेजेस पूरे भरे नहीं है अभी, तो दो ही पेज भरे हैं, तो अभी चैप्टर भी बाकी है ना, तो उन चैप्टर्स में जो अभी चलने वाला ये चैप्टर, इसमें जो कंसेप्ट सिखाऊंगा आप वहीं कंटिन्यूएशन में कंसेप्ट कंसेप्ट नोट करते जाना ताकि आपके चार पेजेस में पूरे कंसेप्ट आ जाएं।
ठीक है सर, हम इलस्ट्रेशन वन होमवर्क करेंगे और जो थ्योरी के पॉइंट बताए हैं इनको हम रिवाइज कर लेंगे, फिर मैं नेक्स्ट क्लास में आपके साथ इसका और प्रैक्टिकल डिस्कस करूंगा आगे। ठीक है, ऐसे कंटिन्यूएशन में आपके नोट्स बनते जाएंगे जो कि चार पेजेस में आपको पूरे चैप्टर का समरी नोट्स दे देंगे। कुछ बच्चे कह रहे होते हैं ना कि सर नोट्स दे दो, नोट, तो नोट्स साथ में बनवाएंगे। चलिए tata bye bye see you, next class में मिलेंगे और इस चैप्टर का प्रैक्टिकल आगे बढ़ाएंगे। परचेज Goodwill हमने आज सीख ली, इसका कोई अनसॉल्व क्वेश्चन मिलेगा नहीं, आपने भी ढूंढना नहीं है। जो एक क्वेश्चन इलस्ट्रेशन नंबर वन है उसी से आपने अपने आप को संतुष्ट कर लेना है, इसी इलस्ट्रेशन से आपने अपने आप को संतुष्ट कर लेना है कि हाँ मैंने एक बार परचेज Goodwill देख लिया, एग्जाम में आता नहीं है, अगर आएगा तो हम कर लेंगे। ठीक है, ये दो एंट्रीज मैंने आपको समझा दी हैं, ये मैंने आपको बता दिया है। Goodwill की वैल्यू आप बैलेंसिंग फिगर करके निकालोगे, मुझे पता है जैसे बुक ने दी है, लेकिन अगर आप वर्किंग नोट बना के निकालना चाहोगे तो इससे आपको कंसेप्ट में फायदा होगा। तो नेक्स्ट क्लास में हम सेल्फ जनरेटेड Goodwill की वैल्यू कैसे करते हैं वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। Tata bye bye and see you.